जब तक टाइगर मरा नहीं, तब तक टाइगर हारा नहीं जानेंगे फिल्म ने दुनिया भर से कितने करोड रुपे कमा लिये, तो चलिए शुरुवात करते हैं, देखते रहिएगा पूरा विडियो, साथ इसाथ कमेंट करके वताइगर थ्री आपको कैसी लेगी, सुपर हिट या सुपर फ्लोप, इस पाई उनिवर्स की फिल्म केमियो देखने को मिला था, बताना जाएंगे दोस्तो, 12 नवंबर यानि दिपावली पर रिलीच हुई फिल्म टाइगर थ्री को, हिंदी, तमिल, तेलगू, तीन भासाओं में रिलीच किया था, और फिल्म दुनिया भर में लगभग 9000 स्क्रीन पर रिलीच की गई थी, द ताकि दूसरे दिन भी फिल्म के कलेक्शन ताबड तोड रहे और फिल्म ने सेकंडे, ओल इंडिया नेट कलेक्शन उनसाहट करोड 25 लाग रुपे का किया, अब दोस्तो, तीसरे दिन फिल्म की जो कमई थी, वो पहले दिन के मुकाबले, थोड़ी सी कम रही और फिल्म ने तीसरे दिन फिर से 44 करोड 30 लाग रुपे कमाए, लेकन दोस्तो, जैसे ही फिल्म का चोथा दिन आया उसके बाद तो, इस फिल्म के कलेक्शन हर दिन गिरते रहे, जिया दोस्तो, आपको बता देगे, टाइगर 3 ने अपने चोथे दिन इंडिया नेट कलेक्शन सिर्फ 21 कर इस सिर्फ 18 करोड 50 लाग रुपे की रही, हाला कि बात करें, छटे दिन के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तो, आपको बता देगे, टाइगर 3 ने अपने छटे दिन इंडिया से नेट कलेक्शन सिर्फ 14 करोड 10 लाग रुपे का किया, बात की जाए, यहाँ पर टाइगर 3 क आज यानि के साथवे दिन के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तो, मेगा इश्टार सलमान खान के टाइगर 3 को जो आज उक्की पेंसि मिली है, वो कल के मुकाबले काफी जादा बहतर है, तो जो रिपोर्ड आभी तक है यह, उसके मुताबिक टाइगर 3 आज इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 16 करोड 50 लाख रुपे का कर रही है, और इसी के साथ दोस्तो, मेगा इश्टार सलमान खान के टाइगर 3 का ओल इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है, 217 करोड 85 लाख रुपे, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 29 करोड 24 लाख रुपे, बताना चाहूंगा दो लोक्स ओफिस पर क्लीन हीट होने के लिए इंडिया नेट कलेक्शन ही, साड़े 300 करोड का करना होगा, जबकि फिल्म ने अभी तक इंडिया नेट कलेक्शन सिर्प 217 करोड 85 लाख रुपे का किया है, यानि कि दोस्तो, फिल्म को हीट का टेग हसिल करने के लिए, इंडिया नेट कलेक्शन क्या साड़े 300 करोड तक जाएगा या नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताए, और डेली टाइगर 3 के बॉक्स ओफिस कलेक्शन वीडियोस देखने के लिए, आपके अपने इस चेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, मैं मिलता हूँ आप से एगल वीडियो में जब तक के लिए खायाल रखे अपना और अपने माता पिता का जेहिंद वंदे मातरम